हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से हल्की लंबाई में एक रेक्टेंगल की शेप बनाती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह की हथेली का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी मेहनती नेचर का होगा और साथ ही साथ काफी एनालिटिक टाइप की पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। फिंगर्स की लेंथ की बात करें तो काफी अच्छी लंबाई में फिंगर्स आपको यहाँ पर नजर आएंगे और साथ ही साथ इनकी फिंगर्स के बीच में कुछ हल्के गैप्स इन एरियाज में आप देख सकते हैं, फिंगर्स में अच्छे गैप बनते हुए आपको नजर आएंगे और खास तौर पर इनकी मरकरी और सूर्य फिंगर के बीच में काफी फेयर गैप आप देख पाएंगे। फिंगर्स के बीच में ऐसे गैप्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट स्वभाव का रहने वाला है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, थोड़ा जिद्दी स्वभाव भी ऐसे व्यक्ति का देखा जा सकता है। लंबाई की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे इनकी शनि फिंगर बहुत अच्छी लेंथ में है। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना दर्शाता है कि नेटिव काफी मेहनती नेचर का होगा। मेहनती होने के साथ साथ अनुशासन प्रिय और न्याय प्रिय टाइप की पर्सनालिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे नेटिव कामयाब रहते हैं। अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स फिंगर की तो बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में, साथ ही साथ काफी थिक फिंगर भी आप देख पाएंगे। इस फिंगर का स्ट्रांग होना, अच्छी लेंथ में और थिक होना दर्शाता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज काफी अच्छी रहने वाली हैं। साथ ही साथ आप देखेंगे यह फिंगर आपको लंबाई में इनकी सूर्य फिंगर के मुकाबले ज्यादा नजर आएगी, जो नेटिव को स्ट्रांग लीडरशिप क्वालिटीज देती है। ऐसे व्यक्ति दूसरों को रास्ता दिखाने वाले होते हैं, अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत इनके भीतर रहती है। सूर्य फिंगर की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे बिल्कुल स्ट्रेट मीडियम लेंथ में यह फिंगर नजर आ रही है। काफी क्रिएटिव नेचर रहेगी, काफी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर देखी जा सकती हैं और ऐसे नेटिव एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में कामयाब रहते हैं जिनकी यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो, अच्छी लेंथ में हो। मरकरी फिंगर को देखा जाए तो आप यहां पर देखेंगे मरकरी फिंगर लेंथ में इनकी सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज को भी क्रॉस करती हुई आपको नजर आएगी। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत बेहतर रहेंगे। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफी स्ट्रांग देखा जा सकता है। ऐसे व्यक्ति बिजनेस के माध्यम से भी कॉफ काफी अच्छा धन कमा पाने में कामयाब रहते हैं। उसी के साथ साथ आप देखेंगे इनकी फिंगर्स के ऊपर कुछ खड़ी रेखाएं भी मौजूद हैं, कुछ इस तरह की बारीक खड़ी रेखाएं। ऐसी रेखाओं का होना पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं फिंगर्स के ऊपर मौजूद हों तो नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहता है, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है। लेकिन कुछ ऐसी रेखाएं जो आप यहां पर देखेंगे आड़ी रेखाएं फिंगर्स पे होना नेटिव को कई बार थोड़ा सा अग्रेसिव नेचर का भी बनाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को। तो सबसे पहले गुरु पर्वत की बात की जाए तो आप यहां पर देखेंगे गुरु पर्वत का जो एरिया है काफी उठा हुआ है। बृहस्पति माउंट जिन लोगों का उभरा हुआ हो ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं, बहुत ही ज्ञानवान होते हैं, बहुत अच्छी विजडम ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है जिनके गुरु पर्वत पर गुरु वलय का चिन्ह बन रहा हो। यहां पर आप देखेंगे यहां से शुरू होने वाली एक रेखा कुछ इस तरह से आपको बिल्कुल दूसरे सिरे तक पहुंचती हुई, इस तरह के चिन्ह को गुरु वलय कहा जाता है। गुरु वलय यानी कि रिंग ऑफ सोलोमन। ऐसा चिन्ह हाथ में हो तो नेटिव के भीतर थोड़ी वैराग्य की भावना रहती है, धर्म कर्म के काम करने में रुचि अधिक रहती है। ऐसे व्यक्ति बहुत नॉलेजेबल होते हैं, विजडम बहुत अच्छी होती है। खास तौर पर ये सभी खूबियां नेटिव के भीतर 40 वर्ष की एज के बाद उभर कर सामने आती हैं। 40 की एज के बाद ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा स्पिरिचुअल माइंडेड हो जाते हैं, धर्म कर्म के काम करने लगते हैं, किसी न किसी सोशल वर्किंग ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़कर दूसरों की हेल्प कर सकते हैं। इस तरह की नेचर रहती है, काफी सिंपैथेटिक स्वभाव। और साथ ही साथ आप देखेंगे इनके अंगूठे के ऊपर यहां पर आपको एक आंख जैसी आकृति बनती हुई नजर आएगी। इस तरह का चिन्ह जिसको बुद्धा आयी का चिन्ह कहा जाता है, थैली पर अगर बुद्धा आयी का चिन्ह बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति की छठी इंद्रिय क्रिया रहती है, सिक्स सेंस जिसको हम कहते हैं।
आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति बाखूबी लगा सकते हैं। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी रिलेटिव के या मित्र के साथ होने वाला हो, उसका इन्हें पहले से ही पता चल जाता है। इस तरह का पूर्व अनुमान और पूर्व आभास इनके भीतर देखा जा सकता है। अगर हम बात करें इनके शुक्र पर्वत की, इनके शुक्र वलय की, यहां पर आप देखेंगे यह जो एरिया है शनि का और सूर्य का, यहां पर आपको एक अधूरा शुक्र वलय बनता हुआ नजर आएगा। कुछ ऐसी रेखाएं आप देखेंगे, यहां पर आपको हल्का सा ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। कुछ ऐसी रेखाएं आपको एक लगभग कंप्लीट होती हुई अर्ध चंद्रमा जैसी आकृति बनाती हुई नजर आएगी। यह अगर कंप्लीट हो, पूरी तरह से बन रहा हो, तो यह कुछ ऐसी शेप बनाता है। आपको बताना चाहूंगा, यहां से शुरू होगी एक रेखा और इस तरह से बिल्कुल इस, इस तरफ तक पहुंच जाए तो यह पूरा शुक्र वलय यानी गर्डल ऑफ वीनस बन जाता है। लेकिन यहां पर यह लगभग बनता हुआ बीच-बीच में कुछ ब्रेक्स नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से नेटिव थोड़ा मूडी स्वभाव का रहेगा। मूड स्विंग्स की दिक्कत ऐसे व्यक्ति को हो सकती है, लेकिन इन सब चीजों के बावजूद भी यह शुक्र वलय नेटिव को लाभ देता है। ऐसा व्यक्ति काफी क्रिएटिव माइंडेड होता है, स्ट्रॉन्ग आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। ऐसा व्यक्ति कला के माध्यम से अपना नेम एंड फेम बना सकता है, समाज में बहुत अच्छी पहचान अपनी किसी कला के माध्यम से बनाने की संभावनाएं यह गर्डल ऑफ वीनस का चिन्ह व्यक्ति को देता है। लेकिन ब्रोकन होने की वजह से थोड़ी मूडी नेचर भी यह इन्हें दे सकता है। शनि की बात की जाए तो आप यहां पर देखेंगे शनि माउंट फ्लैट है। शनि माउंट का फ्लैट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को अपने जीवन में मेहनत अधिक करनी पड़ेगी, थोड़ा संघर्ष जीवन में ज्यादा रहता है जब यह माउंट फ्लैट हो। और साथ ही साथ आप देखेंगे शनि रेखा को, शनि रेखा हाथ में मौजूद है लेकिन थोड़ी-थोड़ी ओवरलैपिंग्स के साथ यह रेखा आगे बढ़ रही है। आप देखें कुछ इस तरह की रेखा या बीच-बीच में हल्की-हल्की ब्रोकन और इस तरह की फॉर्मेशंस के साथ यहां तक पहले, उसके बाद थोड़ी सी डिम होती हुई, उसके बाद यह कुछ लैडर फॉर्मेशन बनाती हुई इस तरह से ऊपर की तरफ बढ़ रही है। इस तरह के बीच-बीच में ब्रेक्स का होना, ओवरलैपिंग्स का होना जीवन में उतार चढ़ाव को इंडिकेट करता है। लेकिन ऐसे नेटिव जिनके हाथ में यह रेखा यहां तक खड़ी हुई नजर आए, छोटी-छोटी खड़ी रेखाओं के माध्यम में शनि पर्वत तक पहुंच जाए, तो ऐसे व्यक्ति काफी लकी होते हैं। भले ही जीवन में अप्स एंड डाउन्स तो रहेंगे, लेकिन उसके बावजूद यह काफी अच्छा धन कमा पाने में और काफी कामयाब होने में ऐसे व्यक्ति सक्सेसफुल रहते हैं। अगर हम बात करें इनके सूर्य माउंट की, तो यह माउंट हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से यश मिलने में कमी रहती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन या रिवार्ड नहीं मिल पाता। उसी के साथ साथ आप देखेंगे इनके सूर्य पर्वत के ऊपर कुछ खड़ी रेखाएं मौजूद हैं जो नेटिव की मल्टीटास्किंग पर्सनैलिटी को इंडिकेट करती हैं। यह रेखाएं कुछ इस तरह की छोटी छोटी ब्रांचेस आपको नजर आएंगी। ऐसी रेखाएं अगर सूर्य पर्वत के ऊपर मौजूद होती हैं तो ऐसे व्यक्ति के भीतर एक से अधिक तरह की क्रिएटिविटीज रहती हैं और ऐसे व्यक्ति समाज में अपनी किसी खास क्रिएटिविटी की वजह से काफ़ी अच्छी नेम एंड फेम बनाने में कामयाब रहते हैं। लेकिन इतनी ज़्यादा रेखाएं होने की वजह से बहुत जल्दी फोकस नहीं हो पाता, ऐसे व्यक्ति के मन में भटकाव रहता है जब काफ़ी रेखाएं हों। लेकिन अगर हाथ में गुरु वलय, शुक्र वलय जैसी चीज़ें बन रही तो ऐसा व्यक्ति ज़रूर कुछ ना कुछ खास अपने जीवन में 40 वर्ष की एज के बाद कर पाने में कामयाब रहता है। बात करते हैं इनके मरकरी माउंट की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनका जो मरकरी का एरिया है काफ़ी अच्छा है, बहुत ज़्यादा लो सेट नहीं है, उभरा हुआ मरकरी माउंट, जिसकी वजह से काफ़ी स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स रहते हैं। मरकरी रेखा यहाँ पर थोड़ी ओवरलैप्ड है और जिस वजह से नेटिव को डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा और यहाँ पर इस तरह की ब्रेक्स होने की वजह से बिजनेस एक्यूमेन में थोड़ी कमी देखी जा सकती है। अगर हम बात करें इनकी मेजर लाइंस की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है हल्का सा नीचे की तरफ झुकाव लेती हुई जो इनर मार्स है उस तरफ बढ़ती हुई यह रेखा कुछ इस तरह से गुरु पर्वत तक पहुंच रही है, लेकिन इसका झुकाव अंदर की तरफ, नीचे की तरफ या मार्स का जो एरिया है इस तरफ होता हुआ, जिस वजह से थोड़ी एग्रेसिव नेचर ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। इस रेखा से नीचे की तरफ ऐसी छोटी छोटी ब्रांचेस का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में कई बार इमोशनल सेटबैक्स का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही साथ यहाँ पर एक आइलैंड बनता हुआ जो हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा नहीं माना जाता। मिडिल एज के बाद थोड़ा इन्हें अपनी हार्ट की हेल्थ को लेकर सतर्क रहने की ज़रूरत रहेगी। इस तरह के आइलैंड्स का बनना नेटिव को ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल जैसी दिक्कतें दे सकता है। अगर हम बात करें इनकी माइंड लाइन की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो मस्तिष्क रेखा है काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल स्ट्रेट माइंड लाइन होने की वजह से नेटिव काफ़ी प्रैक्टिकल रहता है, काफ़ी अच्छी मेमोरी रहती है। यहाँ से कुछ हल्की ब्रांच नीचे की तरफ चलना थोड़ी ओवर थिंकिंग को, ओवर इमेजिनेशन को दर्शाती है, लेकिन कोई मेजर इशू हमें इनकी मस्तिष्क रेखा के जरिए नजर नहीं आ रहा। अगर हम बात करें इनकी जीवन रेखा की, तो आप यहाँ पर देखेंगे जीवन रेखा यहाँ पर एक ब्रांच जीवन रेखा से निकलकर बाहर की तरफ, यह जो जीवन रेखा है यहाँ से एक और रेखा इसको सपोर्ट कर कर आगे बढ़ती हुई, जिसकी वजह से नेटिव की जो लाइफ है, जो एज है, अच्छी रहती है। यहाँ से आप देखेंगे कुछ इस तरह से यह रेखा आगे बढ़कर कुछ हल्की ब्रेक्स को इंडिकेट कर रही है और बाहर की तरफ यहां से एक ब्रांच निकलकर आपको बाहर की तरफ चलती नजर आएगी। इस तरह की ब्रांच होने से हो सकता है कि नेटिव को अपने जीवन में लंबी दूरी की यात्राएं अधिक करनी पड़े और किसी और कंट्री में जाकर बसने की संभावनाएं इस तरह की ब्रांच बढ़ा देती है। लेकिन साथ ही साथ आप देखेंगे यहाँ पर यह जो एक शेप बन रही है, इस तरह से एक शिफ्ट नजर आ रहा है 40 के आसपास की एज में चलकर। 40 के बाद की एज में लाइफ लाइन में एक शिफ्ट है, जिसकी वजह से नेटिव को कुछ बदलाव अपने जीवन में नजर आएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर भी एक शिफ्ट नजर आएगा जो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं माना जाता। लगभग 60 के राउंड एज में चलकर कुछ हेल्थ इश्यूज का सामना भी करना पड़ सकता है। ओवरऑल एज देखा जाए तो 70 75 के आसपास की एज ऐसा व्यक्ति इंजॉय कर पाता है। इन्हीं सभी रेखाओं के साथ साथ एक रेखा अंदर की तरफ आपको नजर आएगी। यह जो ब्रांच है, इस तरह की ब्रांच का होना बहुत अच्छा माना जाता है। यह जो रेखा ब्लू, डार्क ब्लू कलर में देखेंगे यहाँ पर, यह छोटी सी एक रेखा जिसको गार्डियन एंजल लाइन कहा जाता है। हाथ में गार्डियन एंजल लाइन मौजूद हो तो नेटिव जब भी किसी मुसीबत में होता है तो कोई ना कोई अदृश्य शक्ति उसकी हेल्प करती है, जिसको हम गार्डियन एंजल कहते हैं। ऐसे व्यक्ति की छठी इंद्री बहुत स्ट्रांग होती है, सिक्स सेंस बहुत होती है, जिनके हाथ में गार्डियन एंजल लाइन हो, इस तरह का जो अंगूठे पर बनने वाला यव का चिन्ह हो, गुरु वलय हो, ऐसे चिन्ह हाथ में हो तो ऐसे व्यक्ति की रुचि ऑकल्ट साइंसेस में भी अधिक होती है, जैसे palmistry है, एस्ट्रोलॉजी है, टैरो कार्ड्स हैं, रेकी है, ऐसी चीजों में भी ऐसा व्यक्ति रुचि ले सकता है और ज्योतिष जैसी चीजों को सीखने की कोशिश भी ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में कर सकता है। आप देख सकते हैं इनके शुक्र के माउंट को बहुत उभरा हुआ वीनस का एरिया आपको यहाँ पे नजर आएगा। काफी क्रिएटिव पर्सनालिटी, उभरा हुआ वीनस माउंट नेटिव को हर तरह की सुख सुविधाएं और लग्जरीज देता है। यहाँ पर कुछ बारीक रेखाओं का होना कई बार नेटिव को अपनी मैरिड लाइफ में थोड़ी इंस्टेबिलिटी दे सकता है, लेकिन यहाँ पर कोई भी मेजर इश्यू नजर नहीं आ रहा। अगर हम चंद्र पर्वत की बात करते हैं तो यह एरिया आपको काफी सारी रेखाओं से भरा हुआ नजर आएगा। ऐसी छोटी-छोटी रेखाएं बहुत सारे ट्रैवल्स को इंडिकेट करती है। फॉरेन ट्रैवल के चांसेस जीवन में कई बार बनते हैं। ऐसी आड़ी रेखाएं होने से थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत भी नेटिव को हो सकती है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।